हे वीवर्स वेलकम बैक मैं चैनल इस्तरी इस्टरगल कैसे हो आप सभी आई हो आप सभी अच्छे होंगे तो फ्रेंट्स इहां पर मैं किचन में खाना बना रही हूं हाला कि सबजी भी मैंने बना ली है और आज जो है अमावश्य है तो उसकी वज़ेशे आज जो है खीर भी बनानी थी तो खीर भी जो है मैंने बना ली है बस अब मेरी रोटिया सेकनी बाकी है और आज जो सुबह का शैडूल था वो थोड़ा सा बीजी था इसी वज़े से कि मुझे कुछ एक्स्टा बनाना था आईटम खीर बनानी है तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है तो इ अपका लिया तो यहां पर खान बन चुका है और बच्चे सुक点 है अगला कि हाँ ऐस्बन का ओफ है तो गर पर ही है और हम्हां नहीं मेरे अच्छा लगता है उनको पढ़के बहुत ज़्यादा है जब मेरे वीवर्स मुझे कमेंट्स करते हैं कि दीदी हमारी सिच्वेशन भी आपके ही जैसी है और हम फिर भी पढ़ाई करते हैं और एक ने तो लिखा था कि तीन बच्चे हैं और एक ने लिखा था कि मेरे पास भी दो बच्चे हैं और इसी तरीके से मैं भी अपने काम को मैनेज करती हूँ मुझे लगन रहती है कि मैं जल्दी से काम खत्म करूँ और फिर पढ़ने के लिए बैटू तो मुझे भी मोटिवेशन मिलता है आप लोगों से क्योंकि जब मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ तो मुझे यह लगता है कि मेरे जैसे भी बहुत बंदे हैं जो मेरी ही तरह अपनी लाइफ के साथ स्ट्रगल कर रहे हैं तो मुझे भी आप लोगों से मोटिवेशन मिलता है आप लोगों को जो इतने स्ट्रगल कर रहे हूँ और भी सब है तो मेरे अंदर से भी यही फीलिंग आती है कि मैं और ज़्यादा महनत करूँ और कुछ कमेंट्स मुझे ऐसे भी आते हैं कि दीदी आप इतने स्ट्रगल कर रहे हो तो आप एक दिन जरूर कामयाब होगे तो उन सब की ब्लैसिंग के लिए आप सबी को बहुत बहुत धन्यवाद आप सबी की सुब कामनाई और दुआव की वज़े से साथ यह सब काम जो है पोसिबल हो पाए और देखो पोसिबल होगा भी ऐसा नहीं है इमकोसिबल नाम की कोई चीज नहीं होती लाइफ में सबना देखना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है सबने देखने चाहिए जरूर देखने चाहिए हर आदमी को देखने चाहिए उसके सोच के रखने चाहिए कि हाम मुझे ऐसा करना है मुझे ऐसा बनना है या मुझे अपनी ये ये चीज है यह जरुत की चीज है या मुझे इसको लेना है क्योंकि जब आप सपने देखोगे तभी तो आप उन्हें पूरा कर पाओगे ऐसे बिना सपने देखे आप बस ऐसे बैठे रहोगे फिर तो आपका कोई गोल ही नहीं है आपको ना कुछ लेना है ना आपको किसी चीज से मतलब है तो आप उन्हें पूरा कहां से करोगे जब सपने देखोगे तभी उन्हें पूरा करने की हिमात आएगी सभी को अपनी लाइफ में सपने देखने चाहिए सपने देखने का मतलब है कि अपने जीवन का कोई गोल सेट करना क्योंकि हर किसी का कुछ न कुछ सपना होता है और वो सपना ही हमारा गोल होता है चाहिए वो किसी का पढ़ाई से रिलेटेड हो चाहिए किसी काम से रिलेटेड हो कि मुझे वो काम करना है मुझे वह बिजनिस करना है या मुझे जोपा पाना है मुझे study करनी है मुझे twelfth class में इतने marks लाने है या graduation मे इतने لाने कुछ भी हो सकता है सपना या मुझे कुछ खरीदना है या मुझे बड़ा सा घर बनाना है या मुझे एक गाड़ी लेनी है तो सपना तो कुछ भी हो सकता है तो सपने देखने का मतलब एक गोली होता है और जब आप सपने देखते हो ना तो आपके अंदर हिम्मत भी बहुत जाती है उन्हें पूरा करने की हिम्मत आती है तो फिर आप खुद पे खुद ही अपने सपनों पर अपने गोल पर काम करने लग जाते हो आपको किसी की जुरुत नहीं पड़ेगी कि आपको कोई मोटिवेट करेगा कि आप करो इस काम को करो कोई आपसे जबरजस्ती कराएगा नहीं, जब आपका एक गोल सैट होगा और आपने कोई सपना देखा होगा तो आप उसके लिए खुद पे ही खुद काम करोगे आपको किसी की जरुवत नहीं पड़ेगी और मोटिवेशन की बात रही तो मोटिवेशन तो सबसे बड़ा मोटिवेशन अपने आप से मिलता है आप किसी को भी देख लो अपने लाइफ में अपने पूरे परिवार में आप किसी को देख शकते हो कि मोटिवेशन अगर आपके ममी पापा स्ट्रगल कर रहे है अपने लाइफ में तो वहां से भी आपको मोटिवेशन मिल सकता है कि मेरे ममी पापा स्ट्रगल कर रहे है तो शायद मैं ऐसा struggle ना करूँ और अपने ममी पापा के लिए कुछ कर पाऊं जीवन में तो वो भी एक बहुत बड़ा motivation होता है किसी चीज की कोई जरुवत हो आपके पापा को आपके ममी को यो आपको लेकिन आप जो है उन जरुवत की चीजों को नहीं ले पा रहे हैं आप अपने ममी पापा की जरुवत को पूरा नहीं कर सकते हैं आपकी ममी पापा आपकी जरुवत को पूरा नहीं कर पा रहे हैं तो इससे बड़ा motivation क्या होगा यही सबसे बड़ा motivation है कि तभी अगर आप कोसिस करोगे और सोचोगे कि नहीं जितना struggle मिने ममी पापा कर रहे हैं अब जब तक जो इन्होंने struggle करना था इन्होंने कर लिया अब आगे मैं इनको ऐसा नहीं करने दूँगा तो यह सबसे बड़ा motivation होता है अपने आपको देखकर अपने ममे पापा को देखकर अपने आने वाली पीडी को देखकर अपने बच्चों को देखकर यह देखो जो मेरा वीडियो है यह वीडियो शभी के लिए ऐसा नहीं है कि हाउस वाइफ के लिए है यह हाउस वाइफ के लिए है यह जैंस के भी है यह study करने वाले बच्चों के लिए है सभी के लिए है अगर आपको motivation चाहिए तो सबसे पहले अपने आपको देखो अपने मम्मी बापा को देखो अपने पूरे घर के बारे में देखो कि हां किसे किस चीज की जुरुत है और उन्होंने आपसे क्या उमीद लगा के रख अगर आपने एक बार भी यह जान लिया कि हां हमारे मम्मी बापा ने इतना संगर्स किया अपनी लाइफ में और अब मैं उनको यह संगर्स नहीं करने दूंगा या नहीं करने दूंगी आपके बच्चे भी हो सकते हैं आने वाले टैम में कि ना मेरे बच्चे इस तरह का सं कर रहे होंगे और यहां पर मैंने लिया था इंवार्मेंट और बस अब जो है वीडियो का एंड करूंगी और नेक्स्ट वीडियो में आप से बहुत जल्दी मिलती हूं अगर थोड़ा भी पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करके जरू जाना